हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Option Strategy के बारे में। मैंने आपको पिछले एक वीडियो में बताया था Option Strategy में कि अगर आप मॉडरेटली बुलिश हैं तो एक स्ट्रेटजी एक स्ट्रेटजी है जो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, उसमें कितना आपका मैक्सिमम लॉस होगा, कितना मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, क्या ब्रेक इवन पॉइंट होगा। मैंने I hope मैंने काफ़ी अच्छे से उसको डिफाइन किया है। तो उसी के बाद हम आज दूसरी स्ट्रेटजी आपके लिए लेके आए हैं। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हमारा जो सीरियल होगा वीडियोस लाने का जो स्ट्रेटजी पर, वो इस तरीके से होगा कि पहले हम एक बुलिश स्ट्रेटजी लाएंगे, फिर हम Bearish स्ट्रेटजी के बारे में एक डिस्कस करेंगे, उसके बाद न्यूट्रल स्ट्रेटजी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहला वीडियो हो चुका है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। बुलिश स्ट्रेटजी में बहुत सारी स्ट्रेटजी हैं, उसमें मैंने उसमें से मैंने आपके साथ बुल कॉल स्प्रेड जो स्ट्रेटजी है वो काफ़ी हद तक डिस्कस की है। उसमें आप लोगों के कमेंट आए, बोले बहुत अच्छा कंटेंट लगाया आपको, तो उसके लिए सबको बहुत बहुत thank you. तो उसी के साथ अब आज का जो वीडियो होगा वो होगा एक Bearish स्ट्रेटजी के लिए। तो देखिए, इसको मैंने बुलिश स्ट्रेटजी है, इसको मैंने अंडरलाइन कर दिया है ऑलरेडी, तो यानी एक हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दूंगा, तो आप वहां जाके इसको देख सकते हैं। दूसरी जो आज हमारे हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं वो होगी एक Bearish स्ट्रेटजी। और Bearish स्ट्रेटजी में मैं पहले आपके साथ डिस्कस करूँगा BEAR-PUT Spread, क्योंकि ये वैसे इसमें दो दूसरे नंबर पर मार्क है ये, क्योंकि ये बिल्कुल सिमिलर कॉन्सेप्ट है बियर कॉल स्प्रेड की तरह। तो ये सब में BEAR-PUT Spread है, तो आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आएगा। अगर आप ये सीरीज फॉलो करेंगे तो आप जो भी ये बेसिक स्ट्रेटजी है उनमें आपको बहुत अच्छी बहुत अच्छी नॉलेज हो जाएगी और आप खुद अपना खुद लगा के वो देख भी सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में जो डिस्कस करेंगे वो होगी BEAR-PUT स्ट्रेटजी। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। उसके अलावा देखिए कुछ ये स्ट्रेटजी के आप नाम हैं, न्यूट्रल स्ट्रेटजी भी है, ये पिछले वीडियो में मैंने डिस्कस किया था आपसे। आप चाहें तो इनकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इनको खुद भी सर्च कर सकते हैं। और इनमें आपको अगर कोई डाउट आता है तो आप वो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं बहुत पूरी कोशिश करता हूँ कि हर एक कमेंट का रिप्लाई करूँ। तो दोस्तों, उसके अलावा जो भी इस चैनल पर नए हैं या जिन्होंने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप जानते हैं इस चैनल पर हम क्वालिटी कंटेंट लेकर आते हैं और पंद्रह तारीख के बाद मैं आपको इन स्ट्रेटजी में लाइव ट्रेड करके भी दिखाऊंगा, तो उस इसलिए हमारे साथ जुड़े रहिए और सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को। उसके अलावा लास्ट वीडियो में एडवांटेजेस भी हैं कि हेजिंग का क्या एडवांटेज होता है इन स्ट्रेटजी का। तो आपको पता ही होता है कि हम डाउन साइड रिस्क से बच जाते हैं, यानी हम जो रिस्क होता है वो हम मिनिमाइज़ कर लेते हैं। नो डाउट मार्जिन का बेनिफिट भी होता है, क्योंकि आप अगर स्ट्रेटजी जैसे नेकेड ऑप्शन सेल करते हैं तो आपको पता है डिलीवरी में ऑप्शन सेल करने के लिए करीब एक लाख साठ हज़ार रुपये चाहिए होता है आपको। अगर इंडेक्स की बात करूँ तो आपको मार्जिन बेनिफिट भी मिल जाते हैं। इन सब के बारे में आपसे पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा इन सब चीज़ों पर। आपको ऑलरेडी ये सब पता है, अगर नहीं पता है तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं।
तो आज की जो हमारी स्ट्रेटजी होगी वो कौन सी है, BEAR-PUT SPREAD। अब मैं आप में आपको बिल्कुल पूरी तरीके से बताऊंगा कि आपको कब अप्लाई करना है, किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या आपका मैक्सिमम लॉस होगा, क्या क्या आपका मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, क्या रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो होगा, ब्रेक इवन पॉइंट क्या होगा। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। आपको कोई ना बुक पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, ना कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ेगी, इतनी मैं आपको श्योरिटी दे सकता हूँ। तो दोस्तों ये हमें स्ट्रेटजी कब अप्लाई करनी है, जैसे कि जो बुल कॉल स्प्रेड था हमारा, वो हम तब अप्लाई करते थे जब हमारा मार्केट में व्यू कैसा था, मॉडरेटली बुलिश व्यू होता था हमारा। सिमिलर तरीके से हम इस स्ट्रेटजी को तब कब अप्लाई करेंगे जब हमारा व्यू मॉडरेटली बियरिश है। मॉडरेटली बियरिश का मतलब क्या है कि सपोज़ कीजिए अभी निफ्टी की अगर आप बात करें तो अगर अराउंड तेरह हज़ार चार सौ के आसपास आज निफ्टी बंद हुआ है, आज अभी मार्केट क्लोज है, मैं रात में ये वीडियो बना रहा हूँ, तो तेरह हज़ार चार सौ पे एक्सपायर अभी क्लोज हुआ है मार्केट। अब मैं अगर सोचता हूँ यहाँ से बैंक निफ्टी थोड़ा, निफ्टी या बैंक निफ्टी जो भी है इंडेक्स है आपका, थोड़ा करेक्ट होता है यहाँ से, तो मैं मुझे लग रहा है कि यहाँ से तेरह हज़ार तीन सौ या दो सौ तक जा सकता है। तो एक मॉडरेटली करेक्शन ये बोला जाएगा, मतलब बहुत बड़ा करेक्शन नहीं है, थोड़ा सा करेक्शन हो सकता है। तब आपको इस तरीके से इस तरीके की स्ट्रेटजी अप्लाई करनी चाहिए। इस स्ट्रेटजी को अप्लाई करके आपको क्या मिलेगा, एक तो आप अपसाइड रिस्क से प्रोटेक्ट हो जाएंगे। अपसाइड रिस्क का मतलब क्या है कि आपने सपोज़ कीजिए आपका व्यू है कि तेरह चार सौ से मार्केट नीचे जाना चाहिए थोड़ा सा। अब अगर इस केस में मार्केट ऊपर चला जाए, ऊपर नहीं मतलब बहुत ऊपर चला जाए, सपोज़ कीजिए अगले दो दिन में चौदह हज़ार भी चला जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं होगा, बहुत कम केस में होता है, तो भी आपका लॉस जो होगा वो लिमिटेड होगा। तो इसका मतलब है कि आप अपसाइड रिस्क से बहुत ज़्यादा बच जाएंगे। दूसरा क्या है, आपका मैक्सिमम प्रॉफिट भी प्री डिफाइंड हो जाता है इस केस में। तो ज़्यादा लालच करना भी ये अच्छी बात भी है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट अनलिमिटेड हो तभी बेनिफिट होता है, कभी-कभी वो नुकसान भी दे देता है, क्योंकि लालच जब आता है तो आपका दो हज़ार का प्रॉफिट होगा तो ऐसा लगता है तीन हज़ार तीन का हो जाए, तीन का होगा तो पाँच का, तो इस चक्कर में कभी-कभी प्रॉफिटेबल ट्रेड भी आपकी लॉस में कन्वर्ट हो जाती है। और जब आपको पता होगा कि मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट इस केस में क्या हो सकता है, तो आप उस हिसाब से ट्रेड को स्क्वायर ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये भी अच्छी चीज़ ही मानता हूँ मैं। तीसरा है लेसर कॉस्ट। लेसर कॉस्ट का मतलब आपको ऑलरेडी पता है कि आपको मार्जिन बेनिफिट मिल जाते हैं, बहुत कम मार्जिन में आप डिलीवरी में ट्रेड कर सकते हैं इस स्ट्रेटजी को। इवन अगर आप जैसे कि कोई भी ब्रोकर यूज़ करते हैं, लेकिन मैं एंजल यूज़ करने वाला हूँ, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि अगर एंजल में आप डिलीवरी ट्रेड में ये करेंगे तो करीब बाईस पच्चीस हज़ार में आप इस स्ट्रेटजी को अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपसे डिस्कस करता हूँ सीधा स्ट्रेटजी के बारे में। तो आप जैसा कि अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो आप इसको पढ़िएगा नहीं, सिर्फ आप मेरी बात सुनिएगा, आपको सब कुछ समझ में आने वाला है। तो ये भी एक टू लेग्ड स्ट्रेटजी है। टू लेग्ड स्ट्रेटजी का मतलब है कि इसमें दो ऑर्डर आपको प्लेस करने पड़ेंगे। एक कौन सा, एक या तो आप ए टी एम ऑप्शन या फिर आई टी एम ऑप्शन आप बाई करेंगे, और ओ टी एम ऑप्शन का जो पुट का ऑप्शन होगा ओ टी एम ऑप्शन, उसको आप सेल करेंगे। अब A T M, I T M, O T M अगर ये टर्म आपको समझ में नहीं आ रहे हैं तो फिर आप गलत वीडियो देख रहे हैं। फिर आपको बेसिक सीरीज़ देखना चाहिए, जो भी जिसके मैं ऑलरेडी दो वीडियो ला चुका हूँ, तो उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। उसमें प्ले लिस्ट है ऑप्शन सीरीज़ की बेसिक, तो आप उसको जाके देखिए।
अदरवाइज़ आपको ये समझ में आने वाला नहीं है। और जो लोग ये सब चीज़ें समझते हैं तो उनको ये चीज़ समझ में आएगी। तो आपको करना क्या है, BEAR-PUT Spread को आप किस तरीके से आप किसी भी स्ट्राइक प्राइस से बना सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल बताऊंगा, ज़रूरी नहीं है कि जो मैं फॉलो कर रहा हूँ वही आपको फॉलो करना है, सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट समझना है, पीछे का लॉजिक समझना है और आप खुद भी अपने अकॉर्डिंग इस स्ट्रेटजी को बना सकते हैं। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, दो ऑर्डर लगाने पड़ेंगे। पहले ऑर्डर में आप करेंगे क्या, एक I T M option या A T M put option आप बाई करिए और एक O T M option put का जो पुट ऑप्शन होगा उसको आप सेल कीजिए। तो पहले आप क्या करेंगे, पहले एक ए टी एम ऑप्शन आप बाई करेंगे, पुट, पुट की पे बात करूँगा इस केस में, और एक sell O T M put option आप, ओ टी एम ऑप्शन आप सेल करेंगे। ऐसा क्यों करें, और देखिए याद रखिएगा कि मार्जिन बेनिफिट लेने के लिए जो मैं बता रहा हूँ कि ये आपको ये बाईस पच्चीस हज़ार में स्ट्रेटजी लगेगी, ये कब लगेगी, जब आप पहले बाई ऑप्शन लगाएंगे, बाई ऑर्डर लगाएंगे, दूसरा आप सेल ऑर्डर लगाएंगे। और मार्जिन जो रूल्स चेंज हुए हैं उसके रिगार्डिंग भी आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जब आप स्क्वायर ऑफ करेंगे पोजीशन को तो पहले आप सेल ऑर्डर क्लोज़ कीजिए, यानी कि जिसमें जो जहाँ ज़्यादा मार्जिन लगाए पहले आप उसको स्क्वायर ऑफ कीजिए, फिर आप बाई ऑर्डर को प्लेस स्क्वायर ऑफ कीजिए। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि सपोज़ कीजिए आपके अकाउंट में पचास हज़ार रुपये हैं, आपने इस स्ट्रेटजी को लगा लिया तो आपका मार्जिन मतलब पच्चीस हज़ार में आपका ऑर्डर लग गया, लेकिन आपने स्क्वायर ऑफ के टाइम पे सपोज़ कीजिए कि आपने बाई वाला जो ऑर्डर है, यानी जो आपने पुट ऑप्शन बाई किया है उसको आपने पहले स्क्वायर ऑफ कर दिया, तो अब देखिए एक आपके पास पोजीशन में क्या बचेगा, सिर्फ एक ओ टी एम ऑप्शन जो आपने सेल किया है। अब सेलिंग वाले ऑप्शन के लिए अगर फिर वो नेकेड बचा, और नेकेड के लिए आपको पता है कि एक लाख साठ हज़ार रुपये रिक्वायर्ड होंगे, और ये सब ट्रेड डिलीवरी की मैं बात कर रहा हूँ, इंट्राडे की नहीं कर रहा हूँ। तो अगर आपके पास एक सेल नेकेड सेल ऑप्शन बचा तो उसके लिए एक लाख साठ हज़ार चाहिए, लेकिन आपके आपके अकाउंट में है सिर्फ पचास हज़ार रुपये। तो इस केस में आपके पास पीक मार्जिन पेनल्टी लग जाएगी जो कि एक परसेंट के आसपास होगी। तो अगर आप उससे बचना चाहते हैं तो जो मैं तरीका बता रहा हूँ, आप जब पोजीशन क्लोज़ करें तो पहले जहाँ ज़्यादा मार्जिन यूज़ हुआ है उसको क्लोज़ करें, उसके बाद कम मार्जिन वाले को क्लोज़ करें। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो स्ट्रेटजी कैसे बनानी है, आप एक I T M put option buy कीजिए और एक sell O T M put option, मतलब O T M put option आप एक सेल कीजिए। अभी मैं आपको लाइव करके भी दिखाऊंगा इसमें ऑप्स्ट्रा पे। तो दूसरा, अब इसमें आपको की पॉइंट्स क्या याद रखने हैं, एक तो ये याद रखने हैं कि जो भी स्ट्राइक प्राइस होंगी, जो भी स्ट्राइक आप चूज़ करोगे वो सेम अंडरलाइन की होंगी। वैसे ये ऑब्वियस पॉइंट है, सेम अंडरलाइन का मतलब ये है कि अगर आप निफ्टी का एक पुट ऑप्शन बाई करते हैं तो निफ्टी का ही आप सेल करेंगे, ऐसा नहीं कि निफ्टी का बाई करेंगे बैंक निफ्टी का सेल कर दिया तो फिर वो गलत है। एक ही अंडरलाइन मतलब एक ही किसी भी, चाहे स्टॉक हो चाहे इंडेक्स हो, किसी पे भी आप ये अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एक ही चीज़ होनी चाहिए। दूसरी क्या है, सेम एक्सपायरी सीरीज होनी चाहिए। जैसे दस दिसंबर जो नेक्स्ट एक्सपायरी है, अगर आप दस दिसंबर का ऑप्शन बाई कर रहे हैं पुट ऑप्शन, तो दस दिसंबर वाला ही आप सेल करेंगे। ऐसा नहीं कि दस वाला बाई कर लिया और सत्रह वाला सेल कर लिया, तब ये वैलिड नहीं है। तीसरा पॉइंट जो है कि सेम नंबर ऑफ ऑप्शन होने चाहिए। इसका मतलब ये है कि जैसे आपने जो पुट ऑप्शन बाई किया है I T M यानी इन द मनी वाला, तो वो अगर आपने दो लॉट बाई किए हैं तो दो ही लॉट आप सेल करेंगे, वो इक्वल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि दो बाई कर लिए तीन सेल कर लिए। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। तो ये तो थी सिर्फ थ्योरी। अब मैं आपको लेके चलता हूँ अपने ऑप्स्ट्रा के प्लेटफॉर्म पे, वहाँ मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, पूरी कैलकुलेशन के साथ समझाऊंगा। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, सब कुछ समझ में आने वाला है। तो ऑप्स्ट्रा पर इसका मैं डेमो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। अगर आपको नहीं पता कि ये कैसे वर्क करता है तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, आप उसको जाके देखिए। बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, फ्री में प्लेटफॉर्म है, आप यहाँ पे स्ट्रेटजी डेवलप कर सकते हैं फ्री में। तो चलिए अब बात करते हैं अपन जो हम कॉन्सेप्ट यहाँ पे बात कर रहे हैं उसके बारे में। तो देखिए निफ्टी का निफ्टी सेलेक्ट कर लिया है मैंने। अभी स्पॉट प्राइस की बात करें तो तेरह तीन सौ बानवे चल रहा है। मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ ताकि आपको और, और चीज़ें और सही से क्लियर हो। तो देखिए मैंने इसको रिफ्रेश कर दिया है, निफ्टी है तेरह तीन सौ बानवे करीब स्पॉट प्राइस है, अभी मार्केट क्लोज है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, फ्यूचर की जगह ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं अपन, और दस इकतीस दिसंबर की जगह मैं दस दिसंबर वाली एक्सपायरी चूज़ करता हूँ। दोस्तों मैं एक चीज़ और बता दूँ आपको, ये जो स्ट्रेटजी मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ इसमें मैं रैंडमली स्ट्राइक प्राइस चूज़ कर रहा हूँ। ऐसा मेरा कोई व्यू नहीं है कि बुलिश है या बियरिश है। मैं ये जो भी कंटेंट आपको बता रहा हूँ सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए और नॉलेज पर्पज़ के से आपको बता रहा हूँ। तो देखिए मैंने दस दिसंबर की एक्सपायरी ले ली है। अब तेरह चार सौ करीब मार्केट चल रहा है, आप पता है। तो अगर मैं बात करूँ आपसे in the money put option कौन सा होगा, तो तेरह पाँच सौ in the money put option होगा, तेरह चार सौ ए टी एम ऑप्शन होगा करीब, है ना, पुट का। तो यहाँ पे मैं डालूँगा डायरेक्ट तेरह हज़ार पाँच सौ और इस पर सिलेक्ट करूँगा, और यहाँ सी ई की जगह क्या करना है, मुझे पी ई सेलेक्ट करना है। तो देखिए वन थर्टी एट के आसपास प्राइस चल रही है। तो इसकी जगह पे क्या करूँगा, राउंड ऑफ कर दूँगा इसको, थोड़ी कैलकुलेशन में आसानी हो जाएगी मुझे, है ना। तो मैं इसको वन थर्टी एट पॉइंट फाइव की जगह वन फोर्टी डाल देता हूँ, ठीक है। और इसमें मैं बाई करूँगा इस I T M option को। तो मैंने ऐड पोजीशन पे क्लिक कर दिया, तो एक मेरा ये बाई हो गया। दूसरी चीज़ क्या करनी है, मुझे एक O T M option sell करना है। तो ओ टी एम ऑप्शन क्या होगा मेरे लिए, out of the money option क्या होगा, तेरह चार सौ मार्केट चल रहा है तो तेरह तीन सौ मेरे लिए ओ टी एम होगा। तो मैं क्या करूँगा, तेरह तेरह तीन सौ यहाँ पे डालूँगा, एक मिनट, तेरह तीन सौ डालूँगा तो उसकी प्राइस करीब थर्टी सिक्स रुपीज़ चल रही है। मैं इसको सेल करूँगा और इसको भी राउंड ऑफ ले लूँगा मैं, थर्टी सिक्स की जगह मैं फोर्टी डाल देता हूँ। सिर्फ मैं आपको कैलकुलेशन के लिए समझा रहा हूँ, आप इसमें पॉइंट में भी कैलकुलेशन कर सकते हैं तो आप समझ जाएंगे कि मेरा मतलब क्या है। तो मैं यहाँ पे इसको फोर्टी रुपीज़ पे मैं इसको सेल करूँगा, ठीक है। मैं ऐड पोजीशन कर दी, तो ये मेरी बन गई एक BEAR-PUT Spread Strategy. अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका पे ऑफ चार्ट किस तरीके हो। तो इस तरीके कुछ आपको स्ट्रेटजी बनी होगी। तेरह पाँच सौ का ए टी एम ऑप्शन मैंने, I T M option मैंने बाई किया, ठीक है। दस दिसंबर की सेम एक्सपायरी है, सेम अंडरलाइंग है, मतलब निफ्टी की बात कर रहे हैं, और सेम लॉट है। एक लॉट बाई किया तो एक लॉट सेल किया। तो मेरे की पॉइंट्स जो थे वो वेरीफाइड है। तेरह पाँच एक सौ चालीस पे मैंने बाई किया है, तेरह हज़ार तीन सौ का जो एक ऑप्शन है, एक लॉट है, मैंने वो सेल किया है, वो चालीस रुपये में मुझे मिला है। अब देखिए इस स्ट्रेटजी का बेनिफिट क्या है आपके लिए।
क्यों आप डाउन साइड रिस्क से भी बच गए, मतलब अप साइड रिस्क से बच गए। तो इस केस में ये दिखा रहा है मुझे कि मैक्सिमम प्रॉफिट मेरा कितना होगा पचहत्तर सौ, मैक्सिमम लॉस भी मेरा कितना हो सकता है इस केस में पचहत्तर सौ का। Risk to reward ratio one ratio one है। अब मार्जिन कितना रिक्वायर्ड होगा, देखिए ये दिखा रहा है ऑप्शन आपको करीब बीस हज़ार नब्बे रुपये के आसपास आपका मार्जिन लगेगा। और ये मार्जिन डिलीवरी में है, आप इंट्राडे की टेंशन मत लीजिए। अगर आप एंजल में ट्रेड करते हैं तो इंट्राडे में आपको करीब सात आठ हज़ार में ये आराम से अभी ट्रेड हो रहा है। मैं आपको करके दिखाऊंगा पंद्रह के बाद से। तो अगर आप Angel Broking में अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो हमारी Referral link के थ्रू आप ओपन कराइए अकाउंट, हम आपको सेवेंटी फाइव रुपीज़ का कैशबैक भी देंगे और हम एक आपको Telegram चैनल में भी ऐड करेंगे जहां हमारा कांस्टेंट सपोर्ट रहता है। और मैं भी जो भी आगे फ्यूचर में ट्रेड करूँगा तो वहाँ मैं अपडेट करता हूँ। तो अगर आप बेनिफिट चाहते हैं तो इकतीस दिसंबर के अगर पहले आप अकाउंट ओपन कराते हैं एंजल में तो एक बेनिफिट और है, अभी आपका ब्रोकरेज फ्री होगा, मतलब एक महीने का जो ब्रोकरेज फ्री होगा। लेकिन ध्यान रखिएगा एक हज़ार एक हज़ार रुपये तक जो आप ब्रोकरेज यूज़ करेंगे एक एंजल में तो वो आपको रिफंड हो जाएगी एंजल की तरफ से, तो वो आपके अकाउंट क्रेडिट हो जाएगी एक महीने बाद। तो अब मैं आपको इस स्ट्रेटजी में बताता हूँ कि मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट मैक्सिमम लॉस किस तरीके से कैलकुलेट हो रहा है। सपोज़ कीजिए आपने ये व्यू बनाया और आपका व्यू टोटली गलत हो गया, मार्केट दस दिसंबर को चौदह हज़ार पे चला गया, तो इस केस में तो आप टोटली रॉन्ग प्रूव हो गए। अगर आपने सिर्फ नेकेड पुट ऑप्शन बाई किया होता है यहाँ पे तो आपका लॉस हो जाता है, ये जीरो हो जाता है। तो one forty into seventy five करिएगा, जो भी आता है तो आपका मैक्सिमम लॉस वो होता है। लेकिन आपने इसमें क्या है, इस स्ट्रेटजी को बनाया है तो आपने मैक्सिमम लॉस को भी डिफाइन किया है अपना कि पचहत्तर सौ से ज़्यादा मेरा लॉस नहीं हो सकता। मैं बताता हूँ क्यों। अब सपोज़ कीजिए, एक मिनट देखिए कि मार्केट अगर चौदह हज़ार पे चला गया, राइट, फोर्टीन थाउजेंड पे एक्सपायर होता है, एक केस लेता हूँ, फोर्टीन थाउजेंड पे एक्सपायर होता है, तो होगा क्या कि तेरह पाँच सौ का जो पी है ये मेरा जीरो हो जाएगा, राइट, चौदह हज़ार पे तो ये जीरो हो गया मेरा, लेकिन तेरह तीन सौ वाला भी मेरा जीरो हो जाएगा, राइट। तो यहाँ से मैंने देखिए एक सौ चालीस रुपये मैंने पे किए हैं, तो ये डेबिट ट्रांजेक्शन हुआ, और चालीस रुपये मैंने सेल किया था तो ये क्रेडिट ट्रांजेक्शन हुआ। तो नेट अगर निकालेंगे तो मेरा हंड्रेड रुपीज़ डेबिट आ रहा है, मतलब हंड्रेड रुपीज़ मैंने एक्स्ट्रा पे किए हैं इस स्ट्रेटजी को बनाने के लिए, राइट। तो अब होगा क्या कि दोनों जीरो हो गए तो मेरा कितना मैक्सिमम पॉइंट कितने का लॉस हुआ, हंड्रेड पॉइंट्स का। चार चौदह हज़ार पे गया मार्केट तो भी मेरा मैक्सिमम लॉस हंड्रेड पॉइंट का हुआ। इसमें आप एक लॉट का मल्टीप्लाई करेंगे यानी सेवेंटी फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे जब आप, तो आपका मैक्सिमम लॉस कितना हो गया, पचहत्तर सौ का, राइट। और वही है यहाँ पे, एक मिनट, ये ये वाला मैक्सिमम लॉस आपका पचहत्तर सौ का हो गया, राइट। तो मार्केट कितना भी अगेंस्ट चला जाए मेरा मैक्सिमम लॉस इस केस में कितना हुआ, सेवेंटी फाइव हंड्रेड का। अब दूसरा केस चौदह हज़ार के बाद पंद्रह हज़ार भी चला जाए तो आप देख सकते हैं कि दोनों जीरो हो जाएंगे, मतलब अल्टीमेटली आपका मैक्सिमम लॉस पचहत्तर सौ से ज़्यादा का नहीं हो सकता है। दूसरा केस लेते हैं कि मार्केट सपोज कीजिए आपका जो इन द मनी ऑप्शन था वहीं पे एक्सपायर हुआ, यानी तेरह पाँच सौ पे एक्सपायर हुआ, तो इस केस में भी ये जीरो और ये भी जीरो, तो भी मेरा मैक्सिमम लॉस कितना, वन फोर्टी माइनस फोर्टी यानी हंड्रेड पॉइंट का जो नेट डेबिट मेरा रहेगा वो हंड्रेड पॉइंट का मेरा लॉस होगा। तो हंड्रेड इंटू सेवेंटी फाइव फिर पचहत्तर सौ का लॉस है, ठीक है। अब सपोज़ कीजिए बीच में कोई प्राइस ले लेते हैं तेरह पाँच सौ और तेरह तीन सौ के बीच में तेरह चार सौ पे एक्सपायर हुआ, तब क्या होगा, अगर तेरह चार सौ पे एक्सपायर होता है तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, तेरह चार सौ पे अगर एक्सपायर हुआ, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे तेरह चार सौ पे एक्सपायर होता है, तो इस केस में क्या होगा, तेरह हज़ार एक्सपायरी की बात कर रहा हूँ मैं, साढ़े तीन बजे जो एक्सपायरी का टाइम है, बीच में कैलकुलेशन थोड़ी चेंज होती रहती है, तो उसको आप इस पे ऑफ ग्राफ से देख सकते हैं कि क्या सीन रहेगा। जो ब्लू लाइन दिखा रही है वो आपको रियल टाइम पे दिखाएगी कि इधर मार्केट पहुंचता है तो उस टाइम तक आपका क्या रहेगा प्रॉफिट लॉस, तो इस तरीके से देख सकते हैं। लेकिन मैं एक्सपायरी की बात कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ थीटा फैक्टर बिल्कुल जीरो हो जाएगा, मतलब टाइम डिके की वैल्यू रहेगी वो जीरो हो जाएगी, तो सिर्फ वैल्यू बची रहेगी। तो तेरह चार सौ पे एक्सपायर हुआ तो आपने तेरह पाँच सौ एक सौ चालीस पे बाई किया था, तो इसकी वैल्यू कितनी बचेगी, हंड्रेड, ये हंड्रेड पे एक्सपायर होगा, राइट। और उसके बाद तेरह तीन सौ तक तो गया ही नहीं, तो ये जीरो हो जाएगा, राइट। तो ये वाला मुझे पूरा मिल गया, तो ये जीरो हो जाएगा। चूँकि मैंने क्या किया है, ये बाई किया था लेकिन फिर भी सौ रुपये वैल्यू बची, तो यहाँ से मेरा लॉस कितना होगा, वन फोर्टी माइनस हंड्रेड, तो फोर्टी पॉइंट्स का यहाँ पे लॉस हो जाएगा। लेकिन मुझे फोर्टी पॉइंट्स यहाँ से पूरे मिल गए क्योंकि ये जीरो हो गया, तो मेरा नेट लॉस क्या, नो प्रॉफिट नो लॉस। तो मेरे लिए ब्रेक इवन भी क्या हो गया, तेरह चार सौ, मतलब तेरह चार सौ पे अगर मार्केट एक्सपायर होता है तो फिर ना मुझे प्रॉफिट होगा ना मुझे लॉस होगा, तो ये मेरे लिए ब्रेक इवन पॉइंट हो गया। ब्रेक इवन का मतलब ये भी होता है, आप मैं आपको बताऊं कि अगर आपकी ये Bearish स्ट्रेटजी है तो तेरह चार सौ के जितने ऊपर मार्केट रहेगा उतना आपका लॉस होगा। मैक्सिमम लॉस आपका पचहत्तर सौ तक रिस्ट्रिक्टेड है, मतलब उससे ज़्यादा लॉस नहीं हो सकता। लेकिन अगर मार्केट तेरह चार सौ के नीचे एक्सपायर होता है, जितना नीचे जाता रहेगा उतना मेरा प्रॉफिट बढ़ता रहेगा। अगेन मैक्सिमम प्रॉफिट भी मेरा कितना होगा, पचहत्तर सौ का। अब मैं आपको वो बता देता हूँ कि क्यों होगा पचहत्तर सौ का मैक्सिमम प्रॉफिट मेरा। तो सपोज़ कीजिए, एक मिनट, तो सपोज़ कीजिए कि मार्केट तेरह तीन सौ पर एक्सपायर हुआ, राइट, तेरह तीन सौ पर एक्सपायर हुआ तो क्या सीन होगा, तेरह हज़ार पाँच सौ का जो मैंने बाई किया था इसकी वैल्यू हो जाएगी तेरह तीन सौ पे जाते ही दो सौ, मतलब एक्सपायरी के टाइम पे। तो मैंने वन फोर्टी पे बाई किया था, दो सौ गए, तो यहाँ से मुझे साठ रुपये का प्रॉफिट हुआ, राइट, साठ पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे हुआ, और इसकी वैल्यू जीरो ही हो जाएगी क्योंकि तेरह तीन सौ पे ही गया मार्केट, तो ये चालीस मुझे यहाँ से भी मिल गए, तो साठ यहाँ से चालीस यहाँ से, again sixty plus forty hundred, hundred into seventy five पचहत्तर सौ, सेवेंटी फाइव हंड्रेड, यानी पचहत्तर सौ का मैक्सिमम लॉस। अब आप सपोज़ कीजिए, आप बिल्कुल अब मॉडरेटली Bearish मैंने क्यों कहा था स्टार्टिंग में, उसका भी एक रीज़न है, क्योंकि सपोज़ कीजिए मार्केट तेरह हज़ार चला गया, मतलब आप पूरी तरीके से सही हो गया, बहुत अच्छी तरीके से मार्केट आपकी डायरेक्शन में चला गया, तो भी क्या होगा, तेरह हज़ार पे भी गया तो तेरह पाँच सौ की वैल्यू पाँच सौ हो जाएगी वहाँ से, तो पाँच सौ माइनस वन फोर्टी कितना हो जाएगा, आप अंदाज़ा लगा लीजिए करीब three sixty, three sixty rupees मुझे यहाँ से मिल जाएंगे, क्योंकि ये मेरा प्रॉफिट होगा। लेकिन इसकी वैल्यू जो मैंने फोर्टी पे सेल किया था, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, three hundred, three hundred minus forty तो टू सिक्सटी यहाँ से हो जाएगा, तो three sixty minus two sixty again hundred points, तो मेरा फिर से प्रॉफिट कितना पचहत्तर सौ का ही रहेगा। तो मतलब सीधी सी बात है कि मेरा मैक्सिमम लॉस हो चाहे मैक्सिमम प्रॉफिट हो, इस केस में पचहत्तर सौ ही रहेंगे। अब देखिए ब्रेक इवन अगर आपसे कोई जनरली पूछता है कि ब्रेक इवन बताओ मुझे कोई भी स्ट्रेटजी बना के, यहाँ तो बहुत सिंपल था कि बीच में ही पॉइंट निकला है, तो आपको क्या करना है ब्रेक इवन के लिए कि जो आपका स्प्रेड है, राइट। तो ब्रेक इवन निकालने के लिए कि ब्रेक इवन पॉइंट, तो जो आपकी जो आपने बाई किया है इन द मनी ऑप्शन है, उस वाले स्ट्राइक प्राइस में से क्या कीजिए आप, जो नेट डेबिट है, नेट डेबिट का मतलब 140 मैंने पे किए हैं, 40 क्रेडिट हुए हैं, तो 140 माइनस 40 100। तो इन द मनी जो मैंने बाई किया है उसमें से आप क्या करिए कि नेट डेबिट को माइनस कर दीजिए। तो तेरह पाँच सौ में से हंड्रेड माइनस करेंगे तो तेरह चार सौ, तो आपका नेट डेबिट वो ब्रेक इवन पॉइंट निकल आएगा। ये बहुत आसानी तरीके से मैं बता, बता रहा हूँ क्योंकि अदरवाइज़ यहाँ तो बहुत कैलकुलेशन आसान कर दी है इसलिए ऐसा लग रहा है, अदरवाइज़ जल्दी से आपको निकालना हो तो आप निकाल सकते हैं कि जो मेरी इन द मनी जो मैंने बाई किया है उसमें से मैं नेट डेबिट घटाऊंगा तो मेरा ब्रेक इवन पॉइंट मुझे मिल जाएगा। ब्रेक इवन का मतलब उसके ऊपर एक्सपायर हुआ तो लॉस और उसके जितना इधर को आया तो मेरा प्रॉफिट। तो आई होप आपको ये कैलकुलेशन समझ में आई होगी, राइट। इसकी प्रोबेबिलिटी भी 51.42% है और रिस्क टू रिवॉर्ड इस केस में आपको ज़्यादा अच्छा मिलता है। जैसे बियर पुट स्प्रेड मैंने बनाया तो मुझे इसमें risk to reward ratio one ratio one के आसपास मिला है। अगर आप और ज़्यादा एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो आप और इन द मनी ऑप्शन को सेल कर सकते हैं, तो वहाँ आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी बढ़ जाएगा। तो आई होप आपको ये स्ट्रेटजी बहुत अच्छी तरीके से क्लियर होगी। कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। Thank you so much, good day.